हेलोगाईज मेरा नाम है समयरंजन और हम एधर घूमने आये हैं यहे औरिकूलडेम यह देखिए बहुती मतलब पानी से लगा हुआ पाहड जासा दिगरा है और ओ भाई यह तो मतलब बांद का जो चाबी है ना इसी से खुलता है जब बाडु अगेरा आता रहता है पानी ज देखेंगे सुजलन वगेरा में मतलब बहुत ही अच्छा और यह हमारा भेन है हम जो इस भेन से घूमने के लिए और जो यह लोग को लोर के टी-शेट वह गाड़ी का मालिक है मतलब मेरे चाचा जी है देखिए बहुत ही अच्छा है साम का मतलब घूमने का मजा ही कुछ देखिए और है उधर भी भाईजाब आये हुए है मेरा केमरा थोड़ा से मतलब खोड़ी सी खराब है इसलिए लेकिन कुछ नहीं है चलेगा इस डेम में क्या बता है मापको बहुत लोग मतलब मचली के उपर निरवर करते रहते हैं और साइड में जो आप देखिए ना ज के नाल है मतलब इस के नाल से ना हमारे गाउं तो मतलब उधर असपरड जो जितने गाउं है पानी जाता है और इधर खेती भी हुई है देखिए मेरा केमरा मेरा केमरा थोड़ा सा मतलब साम हो गया ना पूरानी मोबाईल है इसलिए उद्धनेर है और यह मिस्टर सीबू बाई क्या देख रहे हो इभनिंग का नजारा ही कुछ और है लोग साइकेल पे भी आये हुए हम पहले हम एक सल दो सल पहले जोब आते थे ना हम साइकेल पे भी आते थे बहुत ही ज्यादा थख जाते थे यह हमारा भेन है देखिए और अंदर बेठा है यह मिस्टर दो दिन से मतलब औरिसा में दो दिन से वारिस हो रहे हैं इसलिए बहुत ही जदक कीचड़ कीचड़ है मतलब चलने लायक है लेकिन कोई बद नहीं चलेगा और और मैं क्या बता हूं हमारा गाड़ी भी स्टार्ट हो गया आईए हम चल लें साम हो गया ना अघ्मिया आता है और यह क्या है दो 2 बैसे लाका है भाट है यह जो मतलब इसको क्या बहुत है यह जो यह पूल अगर हावडा ब्रीज की नहीं यह छोटा सा ब्रीज है हावडा ब्रीज की तरह लंबा होता ना बहुत ही ज्यादा मतलब देखने लाइक और चड़ने लाइक भी होता सेब भी होता क्योंकि इसमें चलने के लिए अंदर कुछ भी बिचाया नहीं कि वह भाई मुझे लगते है वो तो मचली पपेड़ने के बाद जो बोड़ी में कादो पगेरा लग जाता है ना इसलिए और अभी तो बहुत ही लग घुमने के लिए आ रहे हैं और हमारा गाड़ी भी आ गया ओके दोस्तों हम मिलते हैं अगली वीडियो में